नमस्कार, मैं दीपाली, आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ। देखते हैं आज का दिन यानी कि 21 अगस्त 2023 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करके आगे बढ़ने का है। सामान्यतः जाएगा आज का दिन, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। प्रोफेशनली नए अवसर या नए आयाम टच कर सकते हैं या नए अवसर आज के दिन आपको मिल सकते हैं, लेकिन एक्सप्लोर करना और राइट दिशा में उसको आगे लेकर जाना ये आपके ऊपर निर्भर करता है। लंबे समय से चल रहा पारिवारिक तनाव साझा होता हुआ नजर आएगा। लीगल ट्रबल या लीगल कोई कोर्ट केस या कोई बाधा चल रही थी तो उसमें भी अब समाधान निकलने की परिस्थिति बनती हुई नजर आएगी। किसी व्यक्ति विशेष की तरफ से आपको कोई बहुमूल्य राय मिल सकती है जो आपको इस सिचुएशन से निकालने में काफी ज्यादा महत्वपूर्ण लाभकारी साबित हो सकती है। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। आपके लिए सिचुएशंस वृषभ राशि वालों बिल्कुल सही रहेगी, अनुकूलता बनी रहेगी, मन आपका शांत रहेगा, विचारों में प्रबलता देखने को मिलेगी, पराक्रम में वृद्धि रहेगी। लंबे समय से चल रहा पारिवारिक तनाव आपका भी ठीक होता हुआ नजर आएगा और अगर आपके रिलेशनशिप में कोई इंस्टेबिलिटी चल रही थी तो उसमें भी अब पॉजिटिविटी आपको देखने को मिलेगी। साथ ही साथ जो लोग निवेश के पॉइंट ऑफ व्यू से सिचुएशंस को समझना चाह रहे थे या ऑप्शंस एक्सप्लोर कर रहे थे तो आज के दिन आपके पास एक बेहतरीन ऑप्शन निवेश के पॉइंट ऑफ व्यू से आ सकता है। साथ ही साथ आज के दिन अपने आप को संभालते हुए पॉजिटिविटी का पूरी तरह से एक एग्जाम्पल देते हुए परिवार में आज के दिन कोई कॉन्फिडेंटली आपको महत्वपूर्ण तरीके से एक निर्देश लेना है, कोई निर्देश देना है, कोई सजेशन किसी को देना है या पूरे परिवार के हित को ध्यान में रखते हुए एक निर्णय आप ले सकते हैं। बात करते हैं mithun राशि वालों के लिए। स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं आपकी दूर होती हुई नजर आएंगी। नई ऊर्जा का संचार आज के दिन आप अपने अंदर देखेंगे। प्रोफेशनली काफी ज्यादा लाभदायक चीजें आपके लिए हो रही हैं। काबिल तारीफ है कि आपने इतनी चीज़ों को एम्ब्रेस करते हुए चल रहे हैं। माता पिता के स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा सजग या सचेत रहने की ज़रूरत है। और इन टोटलिटी में अगर देखें प्रोफेशनली आपके लिए हेल्प इंडिकेटिव है। जो लोग कंट्री से बाहर मूव करने की सोच रहे हैं या सिटी चेंज करने की सोच रहे हैं उनके लिए ऑप्शंस अब तैयार होते हुए नजर आएंगे। प्रोफेशनली आपके लिए चीज़ें अनुकूल हैं। साथ ही साथ बिजनेस विस्तार के बारे में अगर सोच रहे थे और निजी व्यवसाय में कुछ ना कुछ एक्सपेंशन करने की अगर सोच आपकी रख रहे थे आप, तो अब उसमें पॉजिटिविटी आपको देखने को मिलेगी। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों सिचुएशंस पॉजिटिव रहेंगी, कुछ खास नयापन आज के दिन देखने को नहीं मिलेगा। जैसे सिचुएशंस परिस्थितियां चल रही हैं चलती रहेंगी। अपने आप को और पॉजिटिव बनाते हुए सब तरफ से आपको एक कोलैबोरेटिव अप्रोच लेकर परिवार के हितों को ध्यान में रखकर कोई ना कोई एक निर्णय लेने की आज के दिन ज़रूरत है। कामकाज में परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी, कुछ खास नया भी देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन प्रोडक्टिविटी इंटैक्ट रहेगी। साथ ही साथ आज के दिन आपके जो ऑप्शंस आप लाइफ में लेना चाहते हैं, चाहे पर्सनल लाइफ में हो चाहे प्रोफेशनली, उनको सोच समझ के लेने की ज़रूरत है। बात करते हैं singh rashi वालों के लिए।
singh rashi वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन निवेश पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा अच्छा माना जा सकता है। साथ ही साथ लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल प्लान्स भी या गोल्स अगर आपके हैं तो वो आपके अरेस्ट होते हुए नजर आएंगे, उसमें कहीं ना कहीं कंट्रोल बना पाएंगे। एग्जीक्यूशन लेवल की स्ट्रैटेजी आज के दिन आपको लागू करने की ज़रूरत है। पारिवारिक स्थिरता, पारिवारिक सपोर्ट बना रहेगा, मन आपका शांत रहेगा, विचार आपके प्रबलतम शिखर को छूते हुए नजर आएंगे। इन टोटलिटी आपके लिए अच्छी परिस्थिति, आगे बढ़ते चलिए, आपको सब तरफ से अपने लिए पॉजिटिव इंडिकेशन देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आज के दिन अगर आप प्रॉपर्टी मैटर्स में कुछ इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपके पास अच्छी डील्स या अच्छे ऑप्शंस आ सकते हैं। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, परिस्थितियां अनुकूल हैं, मन आपका शांत है, विचारधारा आपकी प्रबल है, कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा होते हुए देखेंगे, समानता जाएगी आज की परिस्थिति। कामकाज में आप अपने लिए अच्छी परिस्थिति ऑलरेडी क्रिएट कर चुके हैं, पदोन्नति की ऑलरेडी परिस्थिति बनी हुई है, लाभदायक है वो परिस्थिति जहां पर आपको कोई चुनाव या निर्णय करने पड़ेगा। ऑप्शंस को सोच समझकर आज के दिन आपको लेने की जरूरत है। निजी कार्य क्षेत्र में या अगर आपका व्यवसाय है, दोनों में आज के दिन आपके लिए पॉजिटिविटी इंडिकेटिव है। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, चीजें, सिचुएशंस, परिस्थिति अनुकूल है, मन आपका शांत है। लंबे समय से चल रहा कोई भी अगर आप ऐसा कोई प्रोजेक्ट है, कोई आपकी प्लानिंग है, कुछ आप अपने लिए करना चाहते हैं, परिवार के लिए अनुकूलता लाना चाहते हैं और चलते चलते चीज़ों में विराम या विश्राम लग जाता है या फॉर एनी XYZ reason अगर आप उस चीज़ को नहीं पूरा कर पाते हैं तो आपके जो लॉन्ग हेल्ड अप प्रोजेक्ट्स थे अब वो आगे टेकअप होने शुरू होंगे। साथ ही साथ जो लोग विदेश में रहने के, विदेश में काम करने के इच्छुक हैं, उनके लिए भी परिस्थिति अनुकूल होती हुई नजर आएंगी। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों, आपके लिए सिचुएशंस अनुकूल हैं, पॉजिटिव है, मन आपका शांत है। काफ़ी काबिल तारीफ है कि आपने लिए अच्छी परिस्थिति खुद बनाई है। मन को शांत रखिए, विचारों को प्रबलतम शिखर पर लेकर जाने के लिए कॉन्फिडेंस लेवल में आज के दिन आपको इजाफा करने की ज़रूरत है। अपने आप को नेगेटिविटी से दूर रख सकते हैं। कार्य क्षेत्र में भी अगर कॉन्फ्लिक्टिंग सिनेरियो है तो थोड़ा सा ब्रेक लेने की ज़रूरत है, ब्रेक लीजिए और अपने आप को पॉजिटिव बनाने पे काम करें। साथ ही साथ स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं सेकंड हाफ के बाद आपको परेशान कर सकती हैं, तो खान पान पे नियंत्रण रखने की ज़रूरत है। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करने का है। आपके लिए भी आज के दिन सारी सिचुएशंस पॉजिटिव रहेगी, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। आराम से चलते चलिए, अपने लिए आप प्रबलतम शिखर को ऑलरेडी छू चुके हैं। आपका स्वास्थ्य सही रहेगा, परिस्थिति अनुकूल रहेंगी, मन आपका शांत रहेगा। लाइफस्टाइल इंप्रूवमेंट टेक्निक्स पे आज के दिन आप भी काम करते हुए नजर आएंगे। हालांकि सेकंड हाफ के बाद थोड़ा सा आपका जो शेड्यूल है वो इधर से उधर हो सकता है, डिसऑर्गेनाइज्ड हो सकते हैं, मन अशांत हो सकता है, लेकिन चूंकि आप इतने दिनों से कामकाज में लगे हुए हैं तो ये नेचुरल प्रोसेस को ही इसको समझते हुए आज के दिन आपको आगे बढ़ाना चाहिए। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। आपके लिए अनुकूलता बनी रहेगी, कुछ खास नयापन नहीं है, चीज़ें जैसी चल रही हैं चलती रहेंगी, सामान्यता है, अच्छी परिस्थिति है, पराक्रम में भी वृद्धि है, कॉन्फिडेंस लेवल में भी इजाफा है, परिवार का भरपूर सपोर्ट बना हुआ है।
नई चीज़ों पे विचार कर पा रहे हैं, नए प्रोजेक्ट्स को टेकअप कर पा रहे हैं। अच्छी परिस्थिति है, इसी तरह से चलते चलिए, आपके लिए शुभता सब तरफ से जीवन में इंडिकेटिव है। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करिए। आज का दिन अपने मन को शांत रखिए, आगे बढ़ते चलिए। सब तरफ से आपके लिए लाभदायक परिस्थिति बनती हुई नजर आएगी। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव अगर कोर्ट में है तो उससे भी अब आपको राहत मिलती हुई नजर आएगी। आज के दिन कम्युनिकेशन को क्रिस्टल क्लियर रखते हुए आगे बढ़ने की जरूरत है। कामकाज में थोड़ा सा परिवर्तन स्ट्रैटेजी को लेकर आज के दिन कर सकते हैं। मूलतः आपके लिए परिस्थिति सही रहेगी, कुछ खास मेंटल स्ट्रेस आपको आज के दिन देखने को नहीं मिलेगा। घर में छोटा मोटा आपका विवाद हो सकता है तो उसमें आपको कम्युनिकेशन इंटैक्ट रखने की ज़रूरत है। साथ ही साथ आज के दिन खान पान पे विशेष ध्यान देने की भी आवश्यकता पड़ सकती है। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। अनुकूलता बनी रहेगी मीन राशि वालों, आपके लिए कुछ खास नयापन नहीं है। बहुत अच्छी परिस्थिति जिस तरह से चल रही है वो भी आपके लिए काफ़ी लाभदायक मानी जा सकती है। जिस तरह से आपने अपने लिए पॉजिटिविटी बनाई है वो काफ़ी काबिल तारीफ़ है। परिवार के साथ आप काफ़ी चीज़ों पे विचार विमर्श कर सकते हैं। कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा होते हुए देखेंगे। सब तरफ से पॉजिटिविटी ऑलरेडी बन चुकी है। मन को शांत रखिए, आगे बढ़ते चलिए। नए प्रोजेक्ट्स को प्रोफेशनली टेकअप करने का जो जज्बा है या जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो अब आप में आ चुका है। जो लोग रिलोकेट करने की सोच रहे थे, स्थान परिवर्तन, स्थानांतरण या विदेश गमन या विदेश में रहने की जो परिस्थिति पे आप विचार कर रहे थे, वो अब सिचुएशंस आपके लिए गतिशील तरीके से आगे बढ़ती हुई नजर आएगी। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।